बुक्यमानत्री जी ने नीती बनाने का आए तो अलग अलग राज्यों की नीतियों की सटी करके नीती बना करके पहले दी थी अब कुछ और उसमें जो संसोदन होने हैं लेकिन उन्होंने जैसा बताया है कि कैंसर रोग असाध्य रोग इंडी रोग जो असाध्य रोगों से लोग हैं उनको रिलीव देने का उनका मन है तो जैसे भी वह हमारे को पास रिलेक्सेशन आएगा हम कर देंगे आप लोग देखिए जो गोसा कि यह उसको तो इंप्लिमेंट करेंगी करेंगे कुछ कुछ अने राजयों की पॉलिसी को उन्होंने का स्टेडी कर लो और उनके कोई अच्छे मिंद्व हो तो इसमें जोग लोग पत्मी जो बूसे राजयों में पदस्तावीद है उन्हें भी सुखेंगे लेकिन इसमाम में पॉलिसी बनेगी आपके सामने आजेएंगे पॉलिसी बनेगी जैसे दुरुस से मानी मुख्यमंदी जी की मंसा है पॉलिसी बनाकर थर्ड ग्रेट टीजर्स के लोगों को भी रात दी जाएगी उनकी भी समझ्याएं सुनकर उनको रात देगी आपको क्या लगता है कि इसकी स्कीम दी है यह खुले हम करें लुप यह को बंद करेंगे तो इनको को कोई करमशारी वोट देगा आपको विचार करो चीदा रही है प्रदान मंदी जी कह रहे हैं पिर जो मुख्यमंदी जी ने दस गारंटी होजना है दी है इसी प्रकार जो आपके सामाजी का अधिकार था में एक अजार की सबको बैंसें परना परसें प्रती परसे जाफा मंद्रेगा और यह अपना इंद्रागंदी सेरे रोज़गार योजना में एक सो पचीस पचीस दिन का रोज़गार इसके साथ जो अनपूर्णा योजना उसमें पहले मिलता था अब उसके साथ चीनी दाल तेल मसाले मिलेंगे इसके साथ साथ दो विक्तियों का दुर्गटना भीमा पचीस लाग तका इलाज फुरी दो गाय या दो बैंस को ही रख मेंगाई और विरोजगारी यहां राजिस्तान में मुख्यमंत्री जी ने कम की है और केंद्र सरकार के खलाब खुले आम एंटी इंकमबेंसी है उन्होंने का हम दो करोड़ लोगों को रोजगार देंगे नहीं दिया उन्होंने कहा था कि हम पंदरा लाग ठाते में डालें उन्होंने का था किसान की इंकम दुखनी करें नहीं की महिंगाई कम करें के महिंगाई कम नहीं वी रोजगारी दूर करें के दूर नहीं कि योजनादी चार वर्स की नौकरी उसके बाद चुट्टी नो पेंशन घर मेट जो इन सबसें एंटी है केंद्र सरकार के खिलाब आप निशित मानिए जैसे करनाटक में इक माचल परनेश में तो किए रहे थे एक कौंग्रेस मुक्त भारत करेंगे कौंग्रेस युक्त हो रहा है भारत इसलिए अच्छों इंडिया के नाम से पूरे गठबंदन का नाम है इत्फाक से इंडिया बन गया अब आप देख रहे कि किस तरीके से वह जो है इस गठमंदन को कमजोर करने की कोशिस करने में लगे हुए हैं यह गठमंदन कमजोर नहीं होगा मजबूत होगा और पूरे देश में बोटों का बटवारा जो है वो रुकेगा और इस्षित रूप से इंडिया गठमंदन जीतेगा केंदर पर दबाओ कहा एलेक्षण से पहले पेट्रोल डीजल की और और किम्ति अब केंदर भी कम करें तो बराबर सुरू से यह इन्होंने वाइदा किया था कि हम पेट्रोल डीजल के दाम कम करेंगे इन्होंने सो रुपे के आरपारवल की सौरपे से भी अधिक डीजल जिन से महंगी कर दी